अरे अम्मा अपने नईकी पतोहिया के हाथे खाना वाना खाए कि नहीं?
अरे बनवाई तरह है ना, देखो का लइके आवत पतैया रे, अरे लइके आ जाऊं बनाए हुए। सासू मम्मी तुम्हारे लिए खीर बनाए सबके लिए।
अरे स्वीटी खीर बनाए लाओ। हले अम्मा तुम्हारा नईकी पतोहिया खीर बनाई, खाए तो देखो भला।
खा लिया सासू अम्मा, जाऊ ना कि आज छोटकी बनाई सी, पहले खीर बनाई सी। पहले का ही बताओ नानी, कह दे छोटकौना अपनी मेहरिया समझाया नहीं ना, सर पर से हमारे घर में पल्ला लिए कहीं रसम रिवाज है, हैं? ई मूड उघारे चली आए रही खीर दिए।
अरे स्वीटी यहाँ रसम है, सर पर से पल्ला लाई लीन करो।
अरे तो का भवा यार, देखो जेठ जी भी नहीं है, जो नहीं कि ससुर जी भी नहीं है, सब खेत में है, तो क्या हुआ सर पर से पल्ला नहीं लिया तो?
अरे अम्मा जब पापा ही हैं और भैया ही हैं तो फिर सर पर से पल्ला ले लिया है स्वीटी।
ई बहुत जाऊन सीटी सुईटी करा था ना, तो ही का बहिनी हम लग दिया भाई, अच्छे से बियाह होएगा तो का भवा, हमारे लिए वही लड़का समान है, कही दिया करो आज के बाद से। जब बड़की पता हमारे आगे बिना मूड उघारे नहीं निकरत ना, मंझली पता नहीं करत, तो यही क्या कैसे हिम्मत पड़ी गई, तुरंत ही लग गया पहले पल्ला ले लिए सर पर कह दियो।
ले लियो यार स्वीटी, सर पर से पल्ला ले लियो।
लो सासू मम्मी जी ले लिया सर पर से पल्ला, अब तो ठीक खुश हो।
चलो अम्मा अब तो खीर खाई लियो। अरे का भाव है अम्मा?
खीर बनाई से नानी, आई पहले दिन खीर बनाई के इतनी बड़ी गलती कर दी से, आई चीनी के बजाय हमें सब नमक ही झोंके।
का स्वीटी इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकते हो तुम?
अरे नहीं यार, हम पूरे होश हवास में खाना बनाए ना, नमक कैसे झोंके तो है, तुम खाए के देख लियो। हमका लागत कहूँ अस्ता नहीं कि छोटे की जानबूझ के गड़बड़ कर दी सो सब कुछ। लियो ये तुम्हारी खातिन खीर लान खाए के देखो जरा।
खीर तो बड़ी टेस्टी बनी। हे अम्मा खीर तो बहुत बढ़िया, हमका लगा तुम्हारा तबीयत तो नहीं खराब है। खीर तो बहुत बढ़िया बनी, एमा तो नमक नहीं चीनी पड़ी है अम्मा, और ज्यादा ही चीनी पड़ी है।
का कहा तरे बेटावा, हमार तबीयत गड़बड़ है? हमार तबीयत कैसे गड़बड़ हो सकत, कमला देवी हमार नाम है।
अरे अम्मा तुमका रेस्ट के जरूरत है, कौनो बात नहीं हो ही जाता कबो कबो। अच्छा अम्मा तुम आराम करो, रेस्ट करो, तुम्हारा तबीयत थोड़ा ठीक नहीं ना आज। हम चली तो देखे जाए अपन जौना फैक्ट्री में।
या जानी बूझ के हमका लागत हमारी खीर में यहाँ नमक झोंके, बाकी हमारे लड़का का नमक में खीर नहीं चीनी पड़ी चीनी। कह रे छोटे की कहूँ नमक वमक जान बूझ के तो नहीं झोंकी दी है सास के खाना में है। अरे चुपाए रहा बड़की जेठानी, इनके साथ यही तरह कराए लागता है। हेलो, हाँ नमस्ते मम्मी। नमस्ते बेटा नमस्ते। और ससुराल में सब ठीक है? का ठीक है का नहीं ठीक मम्मी, ब्याह कर दिया, ब्याह पहले जाने बाकी कौन कानून कायदा हियां लागू है। हमारा तो करम किस्मत खराब हो गई घर में, ना तो अपने मन का खाई सकी थे ना तो अपने मन का पहनी ओढ़ी सकी थे, यहाँ तक का कि चाह तक का नहीं पी सकी थे।
अरे कौनो बात नहीं बिटिया, ब्याह के बाद थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करें का परत। इतने अच्छे स्कूल में मैं पढ़ी हूँ, कॉलेज गई हूँ, इतनी अंग्रेजी पढ़ी हूँ, हाई फाई स्कूल में पढ़ी लिखी हूँ, और मेरे को गंवारों के घर में ब्याह कर दिया मेरा। अरे मोरी मैया, ई का कहती छोटका, अब तो सास रानी और भड़की गई हैं। देखो देखो नानी कहीं भी तो बुराई कर रही है अपने नैहरिया में है, जैसे अभी खवाई गई है नैहरिया वाले। अरे मैं अंग्रेजी पढ़ी लिखी, मेरी करम फूट गई मम्मी जी। मैं अंग्रेजी पढ़ी लिखी, मेरी करम फूट गई मम्मी जी। सासू कहे बहू बर्तन मांजू, मैं बर्तन मांजू मम्मी जी, मैं बर्तन मांजू मम्मी जी। अच्छा बिटिया। हाँ मम्मी आओ सुनो। अरे सास कहे बहू बर्तन मांजो, मैं बर्तन मांजू मम्मी जी। 500 की घड़ी फूट गई, पट्टा रह गया मम्मी जी। मैं अंग्रेजी पढ़ी लिखी, मेरी करम फूट गई मम्मी जी। मैं अंग्रेजी पढ़ी लिखी, मेरी करम फूट गई मम्मी जी। सासू कहे बहू रोटी बनाओ, मैं रोटी बनाऊं मम्मी जी, मैं रोटी बनाऊं मम्मी जी। अच्छा बिटिया। हाँ मम्मी तो आओ सुनाओ। अरे सासू कहे बहू रोटी बनाओ, मैं रोटी बनाऊं मम्मी जी, मैं रोटी बनाऊं मम्मी जी। अरे 500 की साड़ी जल गई, पल्लू रह गया मम्मी जी। 500 की साड़ी जल गई, पल्लू रह गया मम्मी जी। मैं अंग्रेजी पढ़ी लिखी, मेरी करम फूट गई मम्मी जी। सासू कहे बहू चौका लगाओ, मैं चौका लगाऊं मम्मी जी। अच्छा बिटिया। हाँ मम्मी आओ सुनाओ। सासू कहे बहू चौका लगाओ, चौका लगाओ मम्मी जी। कच्चा आंगन पैर फिसल गया, कमर टूट गई मम्मी जी। कच्चा आंगन पैर फिसल गया, कमर टूट गई मम्मी जी। मैं अंग्रेजी पढ़ी लिखी, मेरी करम फूट गई मम्मी जी। अरे कौनो बात नहीं बिटिया, ससुराल आए थोड़ा बहुत एडजस्ट करे के परत बच्चा। बस करो मम्मी, फालतू की बातें मत करो मेरे से। तुमने ही जबरदस्ती शादी करा दी मेरी इन गंवारों के घर में। ये बस ये कह कह के कि लड़का अच्छा कमाता है, उनके तो बहुत अच्छा कारोबार है, फैक्ट्रियां हैं, ऐसा है वैसा है, खेत है, अच्छे अच्छे घर हैं, सब कुछ है। अरे सब कुछ होने के बावजूद भी तो क्या है यहाँ, वही घटिया से नियम लागू कर रखी है मेरी सासू माँ ने। अरे कोई बात नहीं बच्चा, थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करना पड़ता है, कोई बात नहीं। हो गया बुराई अपनी महतारी से। देखा या नानी बड़की यहाँ साथे साथे गवनई गवाए रे, अब अहिन डंडा उठाओ ना तो फोरी फाट डरबा दुई जन इनका यहाँ। मार के तो दिखाओ, मार के दिखाओ ना बिना गलती के, तो फिर मैं भी बताती हूँ। अच्छा भाई, ये हमका चैलेंज दिया चली, हमका चैलेंज अब तो लई ले, नहीं के पता ही तक आवा, हमारे लिए सब बराबर ही हो। हमारे घर में राज कहू के नहीं चल सका था, जब हमार मनसेधु हमारे तीनों बेटवन के नहीं चलत है तो तुम पंचे को आयो, हमार राज चली, हमार राज है, हम हैं हिटलर सास।
तुमने मेरे को मारा? अब रह जाओ सासू मम्मी जी, बस बहुत अदब लिहाज कर लिया मैंने।
अरे भगवान रे भगवान, अब यह आई चंडालिन हमका मार दी थी। आज तक हमारी पतवाहन के कवनिन के दादा दादा कवनिन के आज तक का हिम्मत नहीं पड़ी कि हमका एक जबान बोल दिए, ये आई तो उल्टी के डंडा मार दिए थी। हाय रे राम रे राम, बेटा रे किवा की फोड़ डारी छटका बेटा रे।
अरे छोटकी का करिया है, सासू अम्मा के मार दिया लौटी के। तो क्या करती मैं, क्या करती जेठानी जी, आप लोग की तरह मैं मार खाऊं?
और ये का भावा अम्मा, ये कैसे चोट लग गई, कैसे कैसे रोआवत हम अम्मा?
अरे बेटवा ना पूछ दब्बे भले है। अरे बेटवा तक का तुम्हारी दोनों भौजी हमका एक लबाज नहीं कहीं एक लबाज, तुम्हारी सूटी सूटी आई के हमका सूटी आई दी सी।
ए स्वीटी,
मैंने नहीं हाथ उठाया, पहले तुम्हारी मम्मी ने हाथ उठाया, यही बेटों से मेरे को मारा है, तब मैंने उनको उलट के जवाब दिया। ईंट का जवाब तो पत्थर से देना ही चाहिए ना, जब मेरी कोई गलती नहीं थी तो उन्होंने क्यों मारा मुझे? जब फर्स्ट दिन मैं आई थी इस घर में कदम रखी थी, मैंने जरा सी चाय क्या नहीं बना दी बिना पूछे, इन्होंने तो बवाल खड़ा कर दिया, चाय को सीधा फेंक दिया। इतनी इतनी मतलब बेइज्जत चाय, इतनी इतनी बेइज्जती करनी चाहिए? अरे कोई बात नहीं, हम नए नए में थे, हमें नहीं पता था तुम्हारे घर के नियम, तो चाय फेंक दी। मुझे 70 बातें सुनाई, 70 गालियां सुनाई हैं कि नियम नहीं पता, ऐसा है वैसा है। जब बिना बात के ये लड़ती झगड़ती हैं तो हम नहीं कर सकते हैं? जमाना बदल गया है।
एक बात मैं बताऊं, जमाना बदल गया हो चाहे लोग बदल गए हो, लेकिन मेरी माँ नहीं बदलेगी। मेरी माँ मेरे लिए बहुत प्यारी है, ना कि तुम। तुमसे बढ़कर मेरी माँ है। मेरी माँ के सामने तुम कुछ नहीं हो, जीरो हो जीरो, समझ गई? तुमने मेरी माँ को हाथ उठाया, इसका मतलब तुम्हारी मेरी अब नहीं पटेगी। निकल जाओ मेरे घर से, दोबारा कदम मत रखना।
हाँ हाँ तो ठीक है, मैं जा रही हूँ, कोई शौक नहीं है ऐसे ऐसे लोगों के बीच में मुझे रहने के, गंवारों के बीच में मुझे भी नहीं रहना है। अरे ये का कही रही देवरानिया? आई अब बहन तोरे बियाह भवा, बहन 4-5 दिन नहीं बीते, लड़ाई करके मायके जइहा, नैहरे वाले का कही है अच्छी रे। नहीं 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 नहीं, ये सब गलत आए, लड़ाई झगड़ा देवर बबुआ बंद करो, ये सब गलत बात है।
अरे भाभी तुम नहीं जानतू है, जब तुम पंचायत तक का हमारी अम्मा का जवाब नहीं दी हो एक जबान से, ना तो मंझली भौजी दी, तो इनके कैसे हिम्मत पड़ गए? अगर आज का इनका ना रोकब तो इनकी आदत बढ़त चली जाए। हमका ऐसी औरत का जरूरत नहीं, निकल जाए मैं घर से।
ठीक है मैं भी जा रही, मुझे कोई शौक नहीं है। अरे सासू अम्मा रोको नहीं, चली जाए छोटी की पतोहिया। अरे का भवा, काहे चिल्लाहटी मचाए तुम सब जने? अरे मंझली देखना, छोटकी लड़ाई कर दी थी, सासू अम्मा के मार दी, सासू अम्मा इनके मार दी, अब देवर बबुआ कहा हमारे घर से निकल जाओ, समझाई तो समझे में नहीं आवत। अरे ये का कहा देवर बबुआ, ऐसे कैसे घर से निकल जाए, ब्याह करके आई हैं, ऐसे एक दो दिन की खाती नहीं आई, जन्म जन्म का रिश्ता बांधेगा।
ये दोनों भाभी कान खोल के सुन लियो, अगर तुम पंचन की तरह इज्जत से रहे हुए और हमारी महतारी के सामने एक लफ्ज एक जबान ना खोलें तब तो रह सकती घर में, नहीं तो आज के बाद से हमेशा हमेशा के लिए हमें घर के दरवाजे बंद।
तो मेरी भी बात सुन लो, मुझे नहीं रहना ऐसे लोगों के गंवारों के बीच में और जेठानी की तरह की जो है कि आराम से बस सुनते रहो, तुम्हारी माँ कुछ भी बोलती रहे, मारती रहे और आराम से तमाशा तुम सब देखते रहो। मुझे नहीं रहना, मैं जा रही हूँ। अरे ये का कहा तो देवरानी जी कैसे चली जाइए, रिश्ता भवा जन्म जन्म का, ऐसे चली जाइए, मैके वाले का कही है सब। देखो अब मुझे रोकने की कोशिश कोई मत करना। जब ये भेज रहे हैं ना, जब ये अपनी माँ की बातें नहीं समझते हैं कि वो गलत है, उनको गलत कभी नहीं ठहरा सकते हैं, तो मुझे नहीं रहना ऐसे घर में। मैंने बहुत कोशिश की प्यार से समझाने की सबको, लेकिन किसी के समझ में नहीं आता है। जब नहीं किसी के समझ में आ रहा है तो मुझे नहीं रहना है। जब इनको माँ का ही पक्ष लेना है, माँ की गलती नहीं नजर आ रही है इनको, तो मुझे रहना ही नहीं इस घर में। ठीक है, मेरी भी एक बात सुन लो, मैं चली जाऊंगी यहाँ से ना, कभी लेने मत आना जिंदगी में, ठीक है? तब तुम्हारे घर के नियम ना बदल जाएं, बदल जाएंगे तब चाहे सोचना, वरना सोचने की जरूरत नहीं। मुझे ऐसे घर में नहीं रहना जिस घर में ससुर जी की इज्जत ना हो, जेठ जी की इज्जत ना हो दोनों, और तुम्हारी कोई इज्जत ना हो, सबको नौकर बराबर समझती है। कोई फायदा है ऐसे घर में रहने से? अपने आप को हिटलर मानती हैं, ना तो अपने मन का चाय पी सको, ना तो अपने मन का खाना कोई खा सको। अरे बाप रे बाप, आज तक का हम पंचायत लड़े झगड़े नहीं, जवाब नहीं दे पावा सासू अम्मा का। ये कैसे बोल रही पटर पटर, सासू अम्मा कैसे मार सकती भला बताओ।
हाँ ठीक है, मुझे भी कोई जरूरत नहीं है ऐसे लोग के साथ रहना जो हमारी माँ की इज्जत ना कर सके।
तुम्हें तो ना बस सिर्फ अपनी माँ ही दिखाई देती है, ये नहीं दिखाई देता है कि माँ घर में कर क्या रही, किसके साथ, सबके इमोशन के साथ खिलवाड़ कर रही, सबको अपना नौकर समझती हैं, सबको दबा के रखती हैं, ये नहीं तुम्हें दिखाई देता है। मुझे कोई रोकने की कोशिश मत करना, अब मैं जा रही हूँ। अरे नहीं छोटे की ये का आया कहा था, रुक जा रही है, ऐसा नहीं करा जाता है। जेठानी जी प्लीज सॉरी, मुझे जाने दो, मैं आप लोगों की तरह नहीं रह सकती बंधेज में।
गई है तो जाने दो, हमारे घर में ऐसे लोगों का अधिकार नहीं है जो हमारी माँ की भी इज्जत ना करे। कार्य छोटकौना है तो अम्मा के आदत जनता है कि अम्मा कहीं भी क्या है, पतवाहन का ना तो पतवाह समझे, बेटावन का ना तो बेटावा का समझे, आपन हमेशा चलावा करत है। तो हम अपने दुल्हनी का यहाँ ऐसा पठाई दी से अम्मा का बातन में यहाँ तो का करित भैया, का करित? जौन औरत हमें अम्मा का हाथ उठाई सकत, मुंगरी उठाई सकत है, कल का वो कुछ भी कर सकत है। हे छोटका, एक बार अपने दिल पर हाथ रख के देखो, छोटकी कबो गलत नहीं रही, कब्बो गलत नहीं रही शुरू से। और ना तो बड़की तुम्हारा भौजी गलत है, ना तो तुम्हारा मंझली भौजी गलत है। गलत है ये घर में तो सिर्फ अम्मा है जौन आपन चलौती, ना तो कबो कहो कहीं अपने मन के खाई दिए, ना तो अपने मन के पिए दिए, ये तक का कि बप्पा को नहीं अपने मन के खाई देती, ना बड़के भैया का। अरे तो ठीक है ना, बड़ी हैं, उनका कहा सबका माने के चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन एक मतलब थोड़े ना कि हमारा जो है दुल्हन इज्जत ही ना करे। देखो यार छोटको, ये एक बात बिल्कुल एकदम सही सुन लियो, अगर तुम यही भी छोड़ दियो वही का, इतना दो जने प्रेम प्यार से रहत रहे, छोड़ दियो तो कल का तुम पछताई हो, ना तो तुम वही के बिना रह पाई हो, ना तो वह तुम्हें भी ना रह पाई। और शादी ब्याह में इतना इतना खर्चा लाग का मतलब भवा।
गांव समाज आखिर का कही थूकी में नहीं कि अपने जौन है कि बहू कहीं रख ही नहीं पाए। सब धर गलती हियाँ जौन है हियाँ शुरू से अम्मा का है। हमारा दुल्हन इनसे परेशान रहा था और मंझली परेशान रहा था, सब परेशान है। हाँ बेटा ना तो अपनी अम्मा गलती नहीं देखे, अब फट से जौन है कि अपनी दुल्हन का कह दिए घर से निकलो है। वो बिया धर के आए वही का पूरा अधिकार ही घर में रहा, निकारे का अधिकार तो नहीं रहा, समझ गए। ये भी भेज दी है वही का अकेले वह चली गए। अब उनके बाप महतारी का कही है हुआ सब भवा तो सभी बुढ़िया के कारण ये बुढ़िया जौन अपन मनमानी करा करत।
आज तक हम कुछ नहीं बोले लेकिन आज हमहू बोले थे। सासू अम्मा जौने दिन से हम घर में पैर रखे ना, मरजाल के हम पंचे अपने मन का खाए पहिरी लई, जौनी कहती वह होई, चाहे बीमार जार हुए चाहे बुखार हुए जूड़ी हुए, काम जौन करे कही है वह करे परी ना। तो ई कहो के बुखार जूड़ी समझी नहीं आज तक का, और न कहू का मन का आज तक का खाई दीने अपने आगे। सही बात है, एकदम हम खुद एकदम इनसे परेशान रही थे, लेकिन इन्हन के माहौल में ढली गए ना, ना तो अपने मन का आज तक का बियाह हो गई 3-4 साल, ना तो आज तक का पहिरे के पाए न अपने मन का, ना तो अपने मन का खाए पाए न, ना तो कहूँ जाए का पाए न इनके बिना परमिशन के, चाहे बुखार रहे चाहे जूड़ी रहे, काम करो तो काम करो।
सब कहू चाहे जितनी बुराई कर लियो हमारी अम्मा के, हमारी अम्मा हमारे लिए बहुत एकदम परफेक्ट, हम वही दिन नहीं भूले न है जब हम बचपन में ही एकदम बीमार हो गए न है, सब जने अपने अपने काम धंधा में लाग रहत रहे, लेकिन हमारी अम्मा हमारी छाती से हमका लगाए के कामों करे, हमका दिन पर दिन बार बार खवावे, बार बार पियावे, बार बार तेल करे, मालिश करे, हॉस्पिटल में दौड़े, सब कहूँ हाथ पैर जोर जोर के पैसा कर्जा मांग के लावे, सब हमारे ध्यान है, सब कुछ ध्यान है। अब महतारी से बढ़कर कुछ नहीं हुआ, चाहे जितना तुम पंचे बुराई कर लियो, माँ माँ है बात।
इतनी हम बुरी है ना, इतनी हम बुरी है, लेकिन हमारा बेटवा बहिनों तक का हमारा तारीफ कई रहा।
अरे अम्मा रो तू काहे आए, तुम हमें लिए सबसे बेस्ट हमारी माँ हो।
बस बेटवा 1 मिनट रुको, अब ही नहीं आई था, आधा घंटा का सफर है हमका तय कर लिए दिया, बहुत जरूरी काम है बाबू।
अरे कहाँ जाए रहे अम्मा, ये के हालत में यहाँ चुप्पे बैठो, आराम करो, रेस्ट करो।
बस बेटवा बस, अब बहुत सुन ली ना सबकी, सबकी बहुत सुन ली ना बेटवा, बस आधा घंटा दियो हमका जरूरी काम निपटाए दे, फिर हम बताए आगे क्या करेगा। बस बहुत होएगा अब।
कहाँ का गई सासू अम्मा, कब तो पैर नहीं लौती रही घर से निखर के। हाँ, हथने पानी मंगावा, हथने खाना मंगावा, हथने कपड़ा इनका दिया लाए कि आज कहाँ चली गई। मम्मी हमने कह दिया हमें उस घर में नहीं जाना, मतलब नहीं जाना।
बेटा हमारी गलती थी जो कि हमने इतना नहीं जाना कि लोग ऐसे हैं वहाँ पे, कि वहाँ सास इतना बताओ जुल्म करती है कि अपने मन के खाना तक बनाने खाने नहीं देती बहुओं को।
अरे पापा हद होती है किसी चीज की। अरे काम करा लो बहुओं से अच्छी बात है, लेकिन इसका मतलब थोड़ी ना कि बहुएं बेचारी चाय तक ना पी पाए अपने बिना मर्जी के बना के। जो वो कहेंगे अगर दाल भात घर में दाल चावल बनेगा तो मतलब दाल चावल ही बनेगा। तुम्हारा अगर मन रोटी खाने का है तो रोटी बन नहीं सकती। तुम्हें पता है मम्मी मैं इस घर की अकेली थी, कितना अच्छे से खाती थी, पीती थी, रहती थी, पहनती थी, ओढ़ती थी। 24 घंटे घूंघट में रहना होता है, ऐसे ऐसे लोग हैं वहाँ पे। और आप लोग देखो कितना फ्रैंक रहते हो सभी, 24 घंटे घूंघट में रहो।
चाहे ससुर घर में रहें चाहे न रहें, चाहे जेठ जी घर में रहें चाहे न रहें, तब भी घूंघट डाल के ही रखो।
लेकिन बेटा समाज की नज़र में ऐसे शादी के बाद मायके में रहना भी तो नहीं ठीक है ना, लोग क्या कहेंगे।
अरे पापा, लोगों के चक्कर में मैं अपनी जिंदगी बर्बाद करूं? मैं और पढ़ूंगी लिखूंगी, जॉब करूंगी, लेकिन मैं उस घर में नहीं दोबारा जाऊंगी। अरे लेकिन बेटा समझने की कोशिश करो, शादी हो गई है तुम्हारी, शादी के बाद ऐसे यहाँ पे रहना अच्छी बात नहीं है। बस मम्मी पापा बस करो, शादी हो गई, शादी हो गई, शादी हो गई। शादी हो जाए तो इसका मतलब नहीं लड़की जबरदस्ती अपने ससुराल में रहे जाके जेल की तरह। नहीं मुझे रहना है, अगर नहीं आप लोग का रखने का मन है तो मैं कहीं और जाती हूँ, अपनी फ्रेंड के यहाँ रह लूंगी।
नहीं बेटा ऐसे मत करना, यहीं रह जाओ, कोई बात नहीं। अच्छा
स्वीटी, स्वीटी बेटा,
अभी यहाँ क्या करने आ गई?
कहीं ऐसा तो नहीं तलाक वलाक में कागज के लेकर आ गई हूँ।
हे भगवान, कहीं बात और न बढ़ जाए। हम तो चाहते हमारी बेटी जिस घर में गई है चुपचाप रहे, नहीं गांव के लोग क्या कहेंगे। स्वीटी बेटा, स्वीटी बेटा यहाँ आओ।
सासू मम्मी आप यहाँ क्या लेने आई हैं? मैं चली आई हूँ ना, इतने में आप खुश नहीं हैं?
अरे बेटा सास आई, जाके मिलो जाए, ऐसे कैसे बात कर रही हैं?
स्वीटी बिटिया, या जब घूंघट काढ़े का हटाओ पहले। आज से तुम हमारी बिटिया आई हो, हमारी आँखें खोल दी है बिटिया हो।
हाँ बेटा तुम्हारी सास ठीक कह रही, उनके आंखों में साफ दिखाई देता है कि अपनी गलती का पछतावा है।
स्वीटी, स्वीटी बिटिया यहाँ हमारे पास। स्वीटी बिटिया, हम तुमसे माफी मांगे थे हाथ जोड़ के, हमका माफ कर दियो। आज से तुम हमारा बहुरिया नहीं, हमारे घर में जितनी पतवा हैं सब हमारी बिटिया समान रही हैं। आज से तुम बिटिया मानित है। बिटिया हो, बस हाथ जोड़ के यह विनती कराए आइन है कि जितनी बड़ी गलती की ना है, गलती अक्सर हमारी रही, आज आँख खोल दी है तुम्हारी वजह से हम घर में बहुत सुनाई गए सबसे, लेकिन अपनी गलती का पछतावा कर ही रहे। आज हाथ जोड़ के विनती करे आए ना कि बस बस हमारे कहे से एक बार और एक बार वही घर में और प्रवेश करो, फिर आज के बाद तुमका कौनो बिटिया शिकायत का मौका न मिली। कहे कि हम अपने बेटवा के साफ आंखिन में देखा है कि तुम्हारे बगैर हमारा बेटवा रह न पाई।
अरे सासू मम्मी ये क्या बोल रही हैं आप? हाथ जोड़ रही हमारे सामने, अच्छा नहीं लगता है, हाथ मत जोड़ो। मैं भी आपकी बेटी बनकर रहना चाहती हूँ, ना कि इतना शासन में नहीं रहना चाहती थी, इसलिए ये सब हो गया मेरे से। मुझे माफ कर देना सासू मम्मी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था।
सही कहे एकदम बेटा, एकदम सही कहे बिटिया हो। अब आ जाए आयो, ई पर्स उठाओ, हमारे साथे चलो, हमारे साथे चलो, नहीं तुम्हारे बगैर वह घर सूना है, कौन रही पाई, हम न जी पाऊबे। हमका इतना सुनाई न, हमारे दोनों पतवा है, हमारे तीनों बेटवा, हमारा मनसवा, सब सुनाई सी, लेकिन तुम हमारी आंखें खोल दियो, लेकिन फिर भी हमारा बेटवा हमारी तरफदारी करिस, लेकिन आंख खोल दियो कि प्यार से सब कुछ करावा जा सकत इंसान से, जबरदस्ती जोर धइके करई है तो रिश्ता बिगड़ जात, फिर घर में फूटन परिन जात।
एकदम सही कहे बहन जी, अगर यहाँ थोड़ा पतवाहन के मन के, थोड़ा बेटवन के मन के, थोड़ा आप अपने आदमी के मन के, सबके मन के करे दियो तो घर में कतनी खुशहाली रहे। आपसे कहूँ बिल्कुल खुश नहीं रहता है आपके बर्ताव से, लेकिन आज आपके गलती का पछतावा है तो आज के बाद ही देखियो आपका घर एकदम स्वर्ग बन जाए, स्वर्ग। सही कहे बहन जी, सही कहे, जोर जबरदस्ती से घर नहीं चलते, कहू खुश नहीं रहत, भले इंसान नियम का पालन करे लेकिन कहू खुश नहीं रहत। आज के बाद हमार पतवा हमारी आँखें खोल दी। चलो चलो बिटिया, बैग उठाओ, हमारे घरे चलो हमारे साथे।
क्या करूं मम्मी पापा, जाऊं? लेकिन हमारे पति ने तो कहा था दोबारा हमारे घर में मत आना।
अरे बेटा, गुस्से में सबसे निकल ही नहीं आवत यह शब्द। आप जाओ, आपकी देखो आज से सासू माँ नहीं, आपको दूसरी माँ मिल गई है, जाओ।
चलो मेरी माँ चलो।
चलो फाइनली स्वीटी मान गई और स्वीटी की सास भी सुधर गई, सब ठीक हो गया।
सासू अम्मा गई तो गई कहाँ का, कहा जानी कहाँ का गई, कहीं नहीं। अब आधा घंटा में आई थे, लौटी को नहीं आई।
अरे सब जने अपन अपन काम करो, आज के बाद इनके बात सुने के कौनो जरूरत नहीं डराए के। एक पतवाह चली गई घर से और तुम हो पंचे यही के सुन सुन के, एक सुन सुन के एक एकदम आदत खराब करियो, कुछ सुने के जरूरत नहीं। जैका जौन मन करे जौन खाओ, जैका जौन मन करे जौन पियो, जैका जौन मन करे जौन पहिरो ओढ़ो, कौनो पाबंदियां नहीं ना। अरे अम्मा कहाँ गई रहे आप?
बेटवा तुम्हारे लिए एक सरप्राइज लावे गए है। पहले तो दोनों जौनी हमारी पतैया है इन्हों अपन अपन घूंघट हटाई दिए, आज की बाद इसे घर में घूंघट के प्रथा खत्म।
अरे अम्मा आज तो बहुत बढ़िया काम करे। अरे अम्मा ये तो बताई दिया अब सरप्राइज का है?
आ हमार बिटिया भीतर
बिटिया? अरे सासू अम्मा बिटिया कहाँ तो हरे?
अरे आज से हमारी एक बिटिया नहीं, हमारे घर में तीन तीन बिटिया हैं।
काया कहती सासू अम्मा, कुछ समझो मंझिला नहीं जेठानी जी भाई समझ में तो हमहू का नहीं आवा था, लेकिन आता ना तो खुशी मिली कि चला घूंघट वाला दिन भर जौन ओढ़े रही तरह ये रिवाज खत्म।
अरे स्वीटी तुम कैसे हमारे घर में कदम रखे हो?
अच्छा तब समझ में आवा, सासू अम्मा छोटकी का लावे गई रहे। हाँ ये अब हमारी ये समझ में आवा, लागत सासू अम्मा का अपनी गलती का पछतावा होईगा।
हे बेटवा, स्वीटी का हम लावे गए ना है, अब तुमका कुछ बोले की जरूरत नहीं ना। आज के घर में ये घर में शासन नियम कुछ ना चली है, जैका जौन मर्जी हुआ जौन खाओ, जैका मर्जी हुआ जौन पहिरो ओढ़ो, जस जस मर हुआ जस रहो। अब आज के बाद से हमारी तीन पतवा है, मैं बिटिया बनी गई। बेटवा हमारा बेटवा।
Thank you Sweety, आई गई, तुम्हारे बिना हम अधूरे रहना।
अरे बेटवा हमका बिल्कुल पता ना है, यही लिए तो हम आने गए ना है स्वीटी का। अब आज के बाद ही जैका मन हुआ जैका चाय पियो, जैका मन हुआ कॉफी, जैका जो मन हुआ जो बनाओ खाओ, बस ही। अब हम चलिए अपने रास्ते स्वीटी, और तुम सब जने खुश रहो।
अरे कहाँ जा रही अम्मा?
जाई तो बेटवा अपनी गलती का पछतावा करे, जहाँ मन हुआ जहाँ रहा बजाए, बहुत बड़ी गलती करे ना जीवन में।
अम्मा ठीक है, जहाँ तुम जाइए जहाँ हम सब जने जाबे फिर चलो।
हाँ हमहू सब जने जाबे थी। सासू अम्मा अब आपका अपनी गलती पछतावा होईगा तो जाए कौन जरूरत है, घर में रहा ना साथे।
ए बूढ़ा आज जौन करे घर में नियम शासन जौन हटाई दी हो बहुत अच्छा लागा, अब ये घर में रहो, अब तुम्हारा गलती सब माफ कर दी गए।
हाँ अम्मा, प्यार प्रेम से रहा, तुम्हारा गलती सब माफ कर दीन गए। अम्मा जौन अनजाने में होई गए भूल चूक, अब सब जने साथे मिले अच्छे से रह जाओ, अब कहूँ जाए कहूँ कौनो जरूरत नहीं।
चलो अंत भला तो सब भला। मान गए छोटका तुमका, तुम तो ठानी लिए रहे कि हम ई घर का ठीक करी के रहा भाई। तो भैया बहनी हो रहे, जैसा कि आप लोग सब लोग कमेंट करे रहा कि नेक्स्ट पार्ट बनाओ, नेक्स्ट पार्ट, पार्ट 2 बनाओ, तो बहनी होरी बनाई दीनगा आप सबके लिए पार्ट 2। अब बहुत बहनी भैया होरे कमेंट करी ना सब जने की कल वाली वीडियो में यहाँ नाम सबके ले लियो, तो बहनी होरी आज नाम लिए जा रहे हैं सबके। तो बहनी होरी हमारा कहे का मतलब है कि जब हम आप लोगन के जौन है कहा मानित है, सुन लेत है, तो आप लोग एक कहा सुन दिन करो, वीडियो को जरूर लाइक कर दिन करो, प्यारे प्यारे कमेंट कर दिन करो भैया बहनी होरी आए। और जो नए प्रिय भैया बहनी दर्शक जुड़त हुए तो चैनलवा का यहाँ जरूर सब्सक्राइब कर लियो। हम आपके बात मानी तो आप हमारी बात मानो। हाँ तो अपन अपन नाम सुनत जाओ कमेंट वाले भैया बहनी। काली वाली वीडियो में सबसे पहला कमेंट है रश्मि श्रीवास्तव बहनी का, बहुत प्यारा कमेंट करीना है और लिखना है कि वेरी नाइस वीडियो जीजी, आज आप तीनों लोग इस गेटअप में बहुत ही प्यारी लग रही हैं और पार्ट 2 जरूर लाइए और हार्ट वाली इमोजी दीन है। तो बहनी वह गेटअप में ही आपका अच्छी लागे तो बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। और कबो कबो वह गेटअप देखो जरूरी है गांव देहात के हिसाब से, तो वह गेटअप जरूर आवा करी। आप लोग का पसंद आवत है तो बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। आपका कमेंट हम पिन कर देना है रश्मि श्रीवास्तव बहनी, बहुत बहुत आपका दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है जौन है कि नीलम सिंह बहनी का, लिखना है वेरी नाइस वीडियो। तो नीलम सिंह बहनी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। अगला कमेंट है SMD के भजन के नाम से आईडी है, मतलब चैनल भी है इनका, और लिखना है बहुत सुंदर। तो बहनी आपका भी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है यादव भाई, यादव भैया लिखना है कि इन लोगों की इंग्लिश बहुत मस्त लगती है, परमिशन को परमसीन बोलती हैं। तो भैया आपका भी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। भैया हमें भाषा में तो परमसीने बोली जात है। हाँ अगला कमेंट है देवी बख्श सिंह के नाम से बहनी का आईडी है, इनका हम जानी थे, नाम ध्यान नहीं आ रहा है, तो लिखना है कि बेरी, हाँ उषा सिंह बहनी आई, नीचे नाम लिखी नहीं है, लिखना है वेरी नाइस उषा सिंह। उषा सिंह बहनी आपका भी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है हमारे अजय भैया कुमार के नाम से आईडी है, लिखना है नाइस वीडियो सुपर। तो ये बहनी है, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। हार्ट वाली इमोजी दीन है, नाम ध्यान नहीं आ रहा, अजय कुमार की आईडी से अक्सर कमेंट आवत है, तो बहनी आपका भी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट फिर से यादव भाई का है, लिखना है मोटका जीजी जब दुखी होती हैं तो उनकी आंखें बहुत अच्छी लगती हैं जब सिकुड़ लेती हैं, सिकोड़ लेती हैं। हंसे वाली इमोजी दीन है, हार्ट वाली इमोजी दीन है। तो भैया बहुत बहुत दिल से धन्यवाद, बहुत सारी चीजें आप लोगों का पसंद होती हैं। अगला कमेंट है बबली पटेल के नाम से आईडी है, लिखना है पार्ट 2 चाहिए, तो आगवा पार्ट 2, बहुत बहुत दिल से बबली पटेल बहनी धन्यवाद आपका। अगला कमेंट है शिल्पी बहनी है, लिखना है चमरूपुर शिल्पी, हार्ट वाली इमोजी दीन है, तो बहनी आपका भी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है दिव्यांश गुप्ता भैया का, लिखना है नाइस, तो भैया आपका भी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।
अगला कमेंट है फिर से दिव्यांश गुप्ता भैया का, लिखना है वाओ, तो बहुत बहुत दिल से धन्यवाद भैया आपका। अगला कमेंट है मेराज मोहत के नाम से आईडी, लिखना है वाओ बहुत बढ़िया गजब की सास है, तो बहुत बहुत दिल से धन्यवाद भैया आपका। अगला कमेंट है फहीम सिद्दीकी के नाम से आईडी, लिखना है पार्ट 2 साफिया सिद्दीकी नगर लखनऊ से। हाँ बहनी अक्सर कमेंट करती हैं लखनऊ से, तो बहनी आपका भी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है फिर से यादव भाई का है, लिखना है भैया कि कितनी अच्छी लगती हैं पर्दे में, हार्ट वाली इमोजी दीन है, तो भैया आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद तीन तीन कमेंट करे के लिए। अगला कमेंट है खुशी नाम के आईडी से है, खुशी बहनी, लिखना है पार्ट 2 हार्ट वाली इमोजी दीन है, तो बहनी आपका भी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है नैना कश्यप के नाम से आईडी है, हंसे वाली इमोजी दीन है और लिखना है 2 पार्ट 2 चाहिए, तो बहनी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपका। अगला कमेंट है मंतसा बहनी का, लिखना है पार्ट 2 जरूर अपलोड करिए, हार्ट वाली इमोजी दीन है, तो मंतसा बहनी आ गया है, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपका। अगला कमेंट है दीपा साहू भैया का, लिखना है पार्ट 2 चाहिए, तो हार्ट वाली इमोजी दीन है, तो भैया आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है शिल्पी बहनी का, हार्ट वाली इमोजी दीन है, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद बहनी आपका। अगला कमेंट है हर्षिता बहनी का, पार्ट 2 लिखना है, हार्ट वाली इमोजी दीन है, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद बहनी आपका। अगला कमेंट है कंचन गुप्ता बहनी का, लिखना है पार्ट 2 देखना है जीजी, हंसे वाली इमोजी दीन है, बहनी आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है मनोरमा सिंह के नाम से बहनी के आईडी है, लिखना है पार्ट 2, बहनी आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है भैया जावेद अख्तर के नाम से आईडी है, भैया लिखना है पार्ट 2, तो भैया आ गया है पार्ट 2, तो बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है शशि श्रीवास्तव बहनी का, लिखना है पार्ट 2 और प्यार वाली इमोजी भेजिन है, तो हमारी तरफ से बहुत सारा प्यार, तो बहनी आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है हर्षिता बहनी का, लिखना है नाइस वीडियो, हार्ट वाली इमोजी दीन है, बहनी आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है अपर्णा बहनी रश्मि बहनी वाजपेयी का, लिखना है सही में ऐसे घर हैं जहां सर्दी गर्मी बरसात में चाय नहीं बनती। हाँ बहनी सही कहो, गांव देहात में यहाँ जेके खिया बहुत प्रॉब्लम रहत है पैसा कौड़िन के, और या फिर जेके खिया नहीं रहा था नहीं बनत तो नहीं बनत, और जो लोगन के आदत पड़ी रहा तो बहनी बनता है, तो बहुत बहुत दिल से धन्यवाद बहनी आपका। अगला कमेंट है अनिल कुमार भैया का, लिखना है हिटलर सास पार्ट 2, तो भैया आ गया है पार्ट 2, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपका। अगला कमेंट है Vishal Verma Manisha Verma, very nice video, Ayodhya से हैं, हार्ट वाली इमोजी दीना है, तो बहुत बहुत दिल से धन्यवाद पूरी ऑल फैमिली का। अगला कमेंट है इशिका शर्मा बहनी का, लिखना है मस्त स्टोरी लगी बट सेकंड पार्ट दीदी, तो हार्ट वाली इमोजी दीना है, तो बहनी सेकंड पार्ट आ गया इशिका शर्मा बहनी, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपका बहनी। अगला कमेंट है अपर्णा बहनी रश्मि बहनी वाजपेयी का, लिखना है कि गुड़ बड़ा का होता है, अब बुढ़ा बड़ी तेज है, जब तेज बहू आ जाती है तो टेढ़ी बुढ़ी को सीधी कर सकती है, ऐसा होना चाहिए। कल कमेंट पढ़ना, तो बहनी आज आपकी कहे से आप लोगन के रिक्वेस्ट से कमेंट तो पढ़ दी ना, बाकी गुड़ बड़ा का होता है आप लोग नहीं जानते हो। गुड़ बड़ा, गुड़ का मतलब गुड़ होता है और बड़ा का मतलब जो उड़द की दाल फुलाई के और जो उन्हें पीस के सिलबट्टे में बनत है गोल गोल तल के, वही का बड़ा कहा, जो दही बड़ा बनाए जाते, तो सूखे बड़ा गुड़ भी खाए जाते। तो बहनी आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।
अगला कमेंट है कोमल गुप्ता बहनी का, लिखना दीदी आप कहाँ की हो, कमेंट का रिप्लाई करके प्लीज बता दीजिए, हार्ट वाली इमोजी देना है। तो कोमल गुप्ता बहनी आपका सबसे पहले बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। और बहनी हम यूपी रायबरेली से हैं, तो बहनी आप कहाँ से हो जरूर कमेंट में बताएं, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है मीनू देवी बहनी का, लिखना पार्ट 2 दिखाना जल्दी मोटका ललका दखिना दीदी, मस्त लगा वीडियो और हार्ट वाली इमोजी देना है। तो मीनू देवी बहनी पार्ट 2 आ चुका है, देखो आप एंजॉय करो, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है कंचन गुप्ता बहनी का, लिखना है कि वेरी नाइस वीडियो जीजी, हार्ट वाली इमोजी देना है। तो बहनी आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट संजय श्रीवास्तव के नाम से आईडी है, तो लिखना है पार्ट 2 हिटलर सास, तो आ गवा बहनी एंजॉय करो, बहुत बहुत दिल से आपका धन्यवाद। अगला कमेंट है हमारी अपर्णा बहनी वाजपेयी रश्मि बहनी का, फिर से लिखना है आज अच्छी लग रही हो, दूसरा पार्ट बना लो। तो बहनी बना लिया है, एंजॉय करो, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपका। अगला कमेंट है SC music के नाम से आईडी है, लिखना है कि गुड वीडियो और हार्ट वाली इमोजी देना है। तो भैया आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है मोहद इरफान भैया का, लिखना है पार्ट 2 जीजी प्लीज। तो आ गया भैया, एंजॉय कियो, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है रमेश गुप्ता भैया का, लिखना है प्लीज पार्ट 2 चाहिए। तो पार्ट 2 आ गया है भैया, आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है सुरेंद्र पटेल के नाम से आईडी है और लिखना है अंजलि पटेल, गाना बहुत अच्छे लगे, वीडियो दीदी आपकी बहुत अच्छी, तो हार्ट वाली इमोजी देना है। तो अंजलि पटेल बहनी आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है रमेश यादव भैया का, लिखना है पार्ट 2 चाहिए, तो आ चुका है, आप लोग एंजॉय करिए, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद भैया आपका। अगला कमेंट है संजय कुमार के नाम से आईडी है, तो भैया लिखना है कि बहुत बढ़िया वीडियो है, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद भैया आपका। अगला कमेंट है मनोज कुमार के नाम से आईडी है, लिखना है पार्ट 2 हार्ट वाली इमोजी देना है बहुत सारी, तो बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपका। अगला कमेंट है भीम कुमार यादव भैया हैं, उनके नाम से आईडी है, लिखना है पार्ट 2, तो बहनी आपका या भैया जो भी हैं बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपका। अगला कमेंट है नन्हे लाल के नाम से आईडी है, लिखना है कि पार्ट 2 चाहिए, हार्ट वाली इमोजी देना है, तो भैया बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपका। अगला कमेंट है नीतांजलि कुकिंग ब्लॉग के नाम से आईडी है, लिखना है पार्ट 2, तो बहनी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपका, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है लिखना है पवन कुमार भैया पांडे, पवन कुमार पांडे के नाम से आईडी भैया, लिखना है पार्ट 2, आपको बहुत बहुत दिल से धन्यवाद भैया। अगला कमेंट है नाम तो समझ में नहीं आ रहा है, लिखना है पार्ट 2, भैया जो भी बहनी है बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपको। अगला कमेंट है नंद सिंह के नाम से आईडी है, लिखना है पार्ट 2, भैया बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपका। अगला कमेंट है गौरी शिव के नाम से आईडी है, लिखना है पार्ट 2, तो भैया आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है सम्मी खान के नाम से आईडी है, लिखना है पार्ट 2, तो भैया बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपको।
अगला कमेंट है गोलू पटेल के नाम से भैया की आईडी है, प्यार वाली इमोजी दीना है, तो बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपको। अगला कमेंट है मंजरी दुबे के नाम से आईडी है, लिखिन है बहुत अच्छा, हंसे वाली इमोजी दीना है, तो बहनी आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अगला कमेंट है मनोरमा सिंह के नाम से आईडी है, लिखिन है पार्ट 2, तो आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद बहनी। अगला कमेंट है दीपा मिश्रा बहनी का, हार्ट वाली इमोजी दीना है, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद बहनी आपका। अगला कमेंट है कोमल गुप्ता बहनी का, लिखिन है पार्ट 2 में कमेंट जरूर पढ़िएगा। बहनी आप सबकी रिक्वेस्ट से आज कमेंट जरूर पढ़ दीना, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद बहनी आपका। अगला कमेंट है अनिका पांडे ऑफिशियल के नाम से आईडी है, लिखिन है बहुत सुंदर बहन, हार्ट वाली इमोजी दीना है, तो आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद बहनी आपको। अगला कमेंट है पापे नाम से आईडी है, हार्ट वाली इमोजी दीना है, तो भैया बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपको। तो यही के साथ जितने भैया बहनी हमें देख रहे हुए वीडियो कमेंट, वैसे जहाँ तक हो सका हम लोग एक भी कमेंट छोड़े नहीं ना, सारे कमेंट फॉलो करें हैं, पढ़े हैं, और जौन कमेंट भाई छूट गए हुए हैं तो भैया बहनी आप लोग माफ़ करत जाओ। वैसे जहाँ तक हो सके सारे कमेंट उठाए गए हैं, पढ़े गए हैं, तो आप लोग से यही रिक्वेस्ट है कि छूटे हुए कमेंट अगर एक दो रह गए हुए तो माफ़ करत जाओ आप लोग। बाकी कमेंट यहीं से समाप्त हुए हैं भैया बहनी। बाकी जो नए प्रिय भैया बहनी दर्शक वीडियो देखत हुए, प्लीज़ Divya RBL channel हमें चैनल का नाम है, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लियो और लाइक कर दिन करो वीडियो का आप लोग देखत देखत, और प्यारे प्यारे कमेंट कर दिन करो। कमेंट बॉक्स में अपन अपन राय जरूर लिखा करो, नाम जरूर लिखा करो। तो आपका बहुत बहुत दिल से, सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद पूरी यूट्यूब फैमिली का। तो यही के साथ बहनी होरी दिया जाओ इजाजत, तब तक के लिए राम राम, प्रणाम, नमस्ते, टाटा, बाय बाय।